हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे S C E R T के द्वारा शुरू किए गए पठन अभियान के तहत कक्षा दो की worksheet नंबर पचास, जो कि 21 मार्च 2022 की worksheet है और इसका विषय यानी कि थीम है बच्चों, देश के महानायक। आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। तो चलिए इस worksheet को हम शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी खुश होंगे। और बच्चों देखो, आगे हमें कह रखा है कि बच्चों, अंग्रेज़ों ने लगभग 200 वर्षों तक हमारे भारत देश पर राज किया। हमारे देश के बहुत से महान स्वतंत्रता सेनानियों ने अपने संघर्ष और बलिदान से भारत को अंग्रेज़ों से आज़ादी दिलवाई। आइए आज़ादी के इस संघर्ष में जिन महान स्वतंत्रता सेनानियों ने अपना योगदान दिया उनके बारे में कुछ जानते हैं। तो नीचे हमें उन लोगों के बारे में बता रखा है जिन्होंने अंग्रेज़ों से लड़ाई करी है और हमारे देश को आज़ाद कराया है। ठीक है, तो देखिए पहली तस्वीर आप सब पहचानते हैं, ये हैं महात्मा गांधी जी। ठीक है बच्चों, अब इनके बारे में हमें यहाँ पे क्या बता रखा है कि इन्हें लोग बापू बुलाते हैं। इनका पूरा नाम था मोहनदास करमचंद गांधी। ठीक है, मोहनदास करमचंद गांधी, और इनको लोग क्या कहते हैं? बापू कहते हैं। दूसरे यहाँ पे जो पिक्चर दिखा रखी है ये है भगत सिंह। भगत सिंह ने बहुत छोटी उम्र में आज़ादी की लड़ाई में हिस्सा लिया था। तो बच्चों, जब ये आज़ादी हमें दिलवाना चाहते थे तब इनकी उम्र बहुत ही कम थी। ठीक है, और अगर हम तीसरी पिक्चर की बात करें तो इसमें हमें दिखा रखा है जवाहरलाल नेहरू जी, और इनके बारे में क्या दे रखा है कि जवाहरलाल नेहरू हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री थे। बच्चे इन्हें प्यार से चाचा नेहरू कहते हैं। ठीक है, और जो चौथी पिक्चर है इसमें हमें दिखा रखा है सुभाष चंद्र बोस जी, और इन्होंने नारा दिया था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। अब इसके बाद देखो हमें कह रखा है कि आज़ादी के समय बहुत से महानायकों ने आदर्श वाक्य यानी कि नारे दिए थे। अपने बड़ों की सहायता से कोई एक आदर्श वाक्य यानी कि नारा लिखिए। तो बच्चों, शास्त्री जी ने हमें एक नारा दिया था जिसका नाम है जय जवान जय किसान। तो आप लिखेंगे जय जवान, इसके बाद जय किसान। ये नारा आप इस प्रश्न के उत्तर में लिखेंगे। और ये नारा दिया किसने था? तो ये ना, नारा दिया था लाल बहादुर शास्त्री जी ने। ठीक है, अब आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि बच्चों के साथ आज़ादी से जुड़ा कोई देशभक्ति गीत गाइए। तो बच्चों, ये थी आज की हमारी हिंदी की worksheet एंड I hope आप सभी को ये worksheet बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। और बच्चों, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.